तो दोस्तों आज है फोर्थ अप्रैल 2024 बाजार में आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे धमाकेदार ओपनिंग होने के बावजूद भी एक घंटे के अंदर एकदम से गिरावट हुआ, उसके बाद सेकेंड हाफ में एकदम से रिकवरी। बट अच्छी बात यह है कि आज का क्लोजिंग बहुत ही क्रूशियल लेवल की ऊपर आके दिया, जो कि लास्ट तीन से चार ट्रेडिंग डेज में हमने देखा बार बार निफ्टी फिफ्टी जो है रेजिस्टेंस मिला था, यानी बाईस हज़ार पाँच सौ, जैसे कि लास्ट डे या उसके पहले दिन या सोमवार के दिन या लास्ट ट्रेडिंग वीक की थर्सडे के दिन बात करें, निफ्टी फिफ्टी बार बार बाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास यहाँ पे रिजेक्ट हो रहा था। आज की डेट में फाइनली इसको ब्रीच करते हुए ऊपर आके क्लोजिंग दिया लगभग 0.36% तेजी के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल रात की साढ़े दस की वीडियो में क्लियरली मेंशन कर दिया था। जो लोग देखा था आखिरी तीन मिनट उनको अच्छे से याद होगा क्या कहा था कि देखिए बाजार जो है आज जो ओपनिंग पॉइंट है वो बहुत मैटर करेगा। आज की डेट में ओपन कहाँ हुआ था आप देख सकते हो बाईस हज़ार पाँच सौ के काफ़ी ऊपर, बट वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया था। अब क्योंकि देखिए सेकेंड हाफ में काफ़ी स्टेबल था और एकदम से देखिए यहाँ पे स्टेबल हो गया था आखिरी एक, एक घंटे में लगभग दो बजे के आसपास वहाँ पे ही दोस्तों क्लोजिंग हो गया, ठीक है। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा क्योंकि कल देखिए बहुत इंपॉर्टेंट डे इसलिए भी होने जा रहा है, एक तो देखिए एमपीसी मीटिंग का आउटकम निकलेगा और उसके साथ साथ ऑब्वियसली बाजार भी थोड़ा बहुत उससे ऊपर रिएक्ट करेगा। तो आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो दोस्तों मिस मत करना, फुल स्ट्रेटजी मैं आपको बता दूंगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर रखना। आज दोस्तों जो सेकेंड हाफ में एकदम से रिकवरी हुआ, एकदम से नेगेटिव से सीधा सीधा पॉजिटिव में आके क्लोजिंग दिया, वो भी क्रूशियल लेवल को ब्रेक करते हुए। इसके पीछे मेन रीजन है बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी के आज बहुत अच्छा मूव दिया, खास करके बैंक निफ्टी में बोलूँगा बहुत महीनों बाद अड़तालीस हज़ार के ऊपर आके क्लोजिंग दिया। मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा, आज से लगभग कुछ टाइम पहले भी यहाँ पे रिजेक्ट हुआ था। कब की मैं बात कर रहा हूँ, मार्च की फर्स्ट वीक। ये देखिए सिक्स मार्च को इसी लेवल के आसपास आया था, यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला और सीधा सीधा नीचे देखिए कहाँ तक गिरा था, अड़तालीस हज़ार से सीधा सीधा छियालीस हज़ार तक गिर गया था, ठीक है। उसके बाद फिर से देखिए दो हफ्तों में रिकवरी किया। और इसके पहले अगर हम बात करें बैंक निफ्टी का जो ऑल टाइम हाई था वो अड़तालीस हज़ार छः सौ छत्तीस पॉइंट पे था। तो बहुत महीनों बाद देखिए बैंक निफ्टी जो है एक अच्छा मूवमेंट दिया और इसके पीछे मेन रीज़न है, मतलब जो बैंक निफ्टी के अंदर इतना तेज़ी देखने को मिला, मेन रीज़न है आपकी बड़े दो बैंक, एक तो क्या H D F C bank limited, दूसरा हो गया आपका आई सी आई सी बैंक लिमिटेड, जिसका वेटेज बहुत अच्छा है। और ख़ास करके कोटक महिंद्रा हो, एक्सिस बैंक हो, इसका भी वेटेज बहुत अच्छा है, इसमें भी एक अच्छा तेज़ी देखने को मिला। यानी ओवरऑल बात करें देखिए आज बीच में भले ही थोड़ा बहुत गिरावट हुआ था, लगभग वही ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास नेगेटिव में चल रहा था निफ्टी, बट अल्टीमेटली क्लोजिंग काफ़ी अच्छी लेवल पे हुआ। होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है कि किस बेस पे आज बाजार में इतना गैप ओपनिंग था, उसके साथ साथ सेकेंड हाफ में क्यों तेज़ी देखने को मिला। ओके, अच्छा, अब यहाँ पे एनालिस्ट द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी हाईलाइट किया कि और भी बहुत सारे रीज़न है जिसके कारण मार्केट में आज पॉजिटिव में क्लोजिंग देखने को मिला। जैसे कि नंबर वन पॉइंट मेंशन किया पॉजिटिव ग्लोबल क्यूज। तो बेसिकली आज ना केवल इंडियन मार्केट बट सुबह सुबह जैसे कि हमने देखा था कि जापान की निक्काई हो गया, मतलब वहाँ का टॉप इंडेक्स दो परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। साउथ कोरियन कॉस्पी हो गया, वहाँ पे भी लगभग एक आध परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया था। और खास करके कल रात में यूएस मार्केट थोड़ा वॉलेटाइल जरूर था, बट आज सुबह सुबह अगर हम बात करें डाउ जोन्स की फ्यूचर, नैस्डैक की फ्यूचर भी काफ़ी पॉजिटिव में चल रहा था, जिस वजह से आपको मैं बार बार बोलता हूँ साढ़े दस वाली वीडियो पे सुबह सुबह इंडियन मार्केट ओपन होने से पहले डाउ जोन्स की फ्यूचर, नैस्डैक की फ्यूचर उसको ट्रैक करना मत भूलिए, ठीक है। सेकेंड पॉइंट जो यहाँ पे मेंशन किया, solid gain in banking stock. Obviously देखिए H D F C bank, Kotak Mahindra, Axis bank में बहुत अच्छा तेजी देखने को मिला, ऑलरेडी इस बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। तीसरा पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, R B C, sorry R B I M P C in focus. तो कल दोस्तों फिफ्थ अप्रैल, और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिए, कल जैसे आउट हो जाएगा सबसे पहले वाली वीडियो, मतलब इसी टाइम पे जो वीडियो अपलोड करता हूँ उसी वीडियो में आपको पूरा अपडेट दे दूंगा एमसी, एमपीसी मीटिंग की, ठीक है, यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मीटिंग। और इस बात देखिए बहुत सारे एनालिस्ट का मानना है कि रेट कट होने का चांस काफ़ी कम है, बट बहुत सारे एक्सपर्ट का मानना यह है कि कट भी हो सकता है। बट मेरे, मुझे लगता है कि क्योंकि इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो रेट कट होने का चांस काफ़ी कम है जब तक नहीं इन्फ्लेशन काफ़ी कम हो जाए। और हाल फिलहाल में हमने क्या देखा, ब्रेंट क्रूड, क्रूड ऑयल के अंदर फिर से तेज़ी देखने को मिला, तो कहीं ना कहीं वो और भी ज़्यादा स्पाइक करेगा इन्फ्लेशन को। तो I think कि आरबीआई इस बार आ, ना कट करे, मेरा अकॉर्डिंग वही बेटर है, ठीक है। चौथा रीज़न यहाँ पे मेंशन किया कि optimism ahead of quarter four earning. तो जैसे कि आपको मालूम है कि एक फाइनेंशियल ईयर के साथ साथ एक क्वार्टर भी खत्म हुआ, क्वार्टर फोर, और अभी देखिए सेकेंड वीक से ही एक एक करके कंपनी की रिजल्ट आउट होना शुरू हो जाएगा। पहले तो T C S, Angel One, Infosys वगैरह इसका रिजल्ट आउट होगा, तो ऑब्वियसली मार्केट उसके ऊपर भी थोड़ा बहुत रिएक्ट करेगा। बट यहाँ पे एक्चुअल जो फैक्टर है ना, इसको पहले वाला पॉइंट में देना चाहिए था मेरे अकॉर्डिंग, यह है टेक्निकल फैक्टर, क्योंकि टेक्निकल फैक्टर हमने देखा था लास्ट चार दिन, आप देख लीजिए, एक थर्सडे हो गया, एक मंडे हो गया, एक ट्यूसडे हो गया और एक वेडनेसडे। ये चारों दिन निफ्टी फिफ्टी जो है बाईस हज़ार पाँच सौ पे रेजिस्टेंस मिला था, और जो कोई भी लेवल पे एक बार बार हिट होता है ना, बार बार लगातार चार दिन, उस लेवल पे काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। ये एक बहुत बड़ा मैं बोलूँगा फैक्टर बना आज की डेट में। तो टेक्निकल फैक्टर मेरे अकॉर्डिंग आज पहली पोजीशन होना चाहिए था, मतलब जो यहाँ पे मेंशन किया रीज़न, पहले वाला रीज़न। ओके, तो दोस्तों होपफुली से क्लियर हो चुका है। अब चलिए थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट का अपडेट अब आपको मैं दे देता हूँ। कल रात की बात करें डाउ जोन्स में थोड़ा बहुत नेगेटिव में क्लोजिंग हुआ था, बट नैस्डैक की बात करें काफ़ी ऊपर आके क्लोजिंग दिया था कंपेयर टू डाउ जोन्स। बट आज सुबह सुबह ये देखिए डाउ जोन्स का जो फ्यूचर है या नैस्डैक की फ्यूचर की बात करें, दोनों जगह पे दोस्तों काफ़ी पॉजिटिवली ट्रेडिंग आपको देखने को मिला। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा आज रात की साढ़े दस के वीडियो यहाँ पे देखना मत भूलना। मैं बार बार इसलिए बोल देता हूँ, अक्सर लोग भूल जाते हैं, ठीक है, क्योंकि आज रात में दोस्तों I think अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा यूएस में एक अच्छा मूवमेंट हो सकता है मार्केट में, ठीक है। बट हाँ at the same time US की दस साल की बॉन्ड डील में फिर से तेज़ी। और दूसरी इंपॉर्टेंट जो मेन मुद्दा है मेरे अकॉर्डिंग, जो सबसे बड़ा मुद्दा हो सकता है आगे इन्फ्लेशन के ऊपर इंपैक्ट डाल सकता है, वो है ब्रेंट क्रूड की प्राइस में कोई भी गिरावट की नामो निशान नहीं है, वही सेम फ्लैट पोजीशन पर चल रहा है। आप देखिए तेज़ी के बाद सीधा फ्लैट पोजीशन पे होल्ड कर रहा है। तो कहीं ना कहीं ब्रेंट क्रूड की प्राइस है जो नाइन्टी डॉलर पर बैरल के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये दोस्तों एक बहुत बड़ा मुद्दा बन सकता है आगे, ठीक है, because food price इसमें इंपैक्ट होगा और फूड प्राइस अगर बढ़ने लगा तो ऑब्वियसली सीपीआई इन्फ्लेशन भी फिर से बढ़ने लगेगा, और अगर इन्फ्लेशन बढ़ने लगा तो I think कि इस बार कट होने का जो उम्मीद है वो तो उम्मीद ही रह जाएगा, है कि नहीं। ओके, तो दोस्तों आज की डेट में ना केवल बैंक निफ्टी बल्कि उसके साथ साथ एक और हेवीवेट सेक्टर खास करके IT sector में आज एक परसेंट के ऊपर मूवमेंट देखने को मिला, जैसे कि T C S, Wipro, H C L Tech, Infosys में उतना ज़्यादा नहीं, बट थोड़ा बहुत पॉजिटिव में क्लोजिंग हमें देखने को मिला। तो IT sector और आज बैंकिंग सेक्टर में बहुत अच्छा मूवमेंट रहा। इसको छोड़ के बात करें, देखिए ऑटो सेक्टर में भी हल्का फुल्का तेज़ी, फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में भी ठीक ठाक मूवमेंट, फार्मा सेक्टर में थोड़ा बहुत हमें ड्रॉप देखने को मिला। तो दोस्तों आज की डेट पे देखिए मार्केट में तो बहुत अच्छा मूवमेंट दिया, बट पॉसिबिलिटी है कि आपकी पोर्टफोलियो शुरुआत में जितना मतलब पॉजिटिव में ओपन हुआ था, क्लोजिंग दोस्तों उतना पॉजिटिव में नहीं दिया। क्या आपका स्टेटस है प्लीज़ कमेंट करके बताइए, क्या ऐसा भी हुआ है आपके साथ में या कुछ और हुआ है? जो भी हुआ है दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके शेयर करना। ओके, अब दोस्तों हम बात करेंगे कुछ इंडिविजुअल शेयर्स के बारे में, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना। H D F C bank की बात करें, बहुत अच्छा मूवमेंट दिया बिकॉज कंपनी की बिजनेस का अपडेट आया जो कि आगे हम वीडियो में कवर करेंगे। रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर हल्का फुल्का कमजोरी, आईसीआईसीआई बैंक के अंदर भी तेजी देखने को मिला, बट इसको छोड़ के दोस्तों कुछ ऐसे शेयर्स है जिसमें बहुत बढ़िया आज मूवमेंट दिया, जैसे कि वेदांता लिमिटेड की शेयर लास्ट हमने देखा था फंड रेजिंग से रिलेटेड अपडेट, और जिसके चलते आज लगभग चार परसेंट के ऊपर मूवमेंट दिया। बहुत शानदार बात है, बहुत महीनों बाद, एक्चुअली बहुत महीनों बोलना भी गलत होगा, ऑलमोस्ट एक से डेढ़ साल बाद दोस्तों वेदांता के अंदर इतना बढ़िया मूवमेंट हमें देखने को मिला, शेयर 300 के ऊपर आके स्टेबल होकर क्लोजिंग दिया। एवेन्यू सुपरमार्ट की आज एक्चुअली बिजनेस का अपडेट आया जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे नेक्स्ट कुछ वीडियो में, जिस वजह से आज एवेन्यू सुपरमार्ट भी अपना फिफ्टी टू हाई टच किया, ठीक है, लगभग वही 4700 के ऊपर आके बहुत शानदार मूवमेंट यहाँ पे भी देखने को मिला। सेम चीज हमें एंजल वन के अंदर मतलब बिजनेस अपडेट की वजह से गिरावट हुआ, इसका भी अपडेट मैं आपको दे दूंगा। अब बस इतना जान लीजिए कि बिजनेस अपडेट उतना खराब भी नहीं था, जो भी आज देखने को मिला वो बेसिकली एक इंस्टेंट इंपैक्ट, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दोस्तों इसमें तेज़ी भी हो सकता है, क्योंकि इंस्टेंट इंपैक्ट देखिए वो इंस्टेंट ही होता है। और दूसरी बड़ी रीज़न ये है कि देखिए 3000 की लेवल को आज ब्रेक नहीं किया बल्कि इसके ऊपर ही क्लोजिंग दिया, ठीक है। तो मतलब देखा जाए ठीक ठाक अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा कल इसमें तेज़ी हो सकता है। बाकी बात करें इरेडा, जैसे कि शुरुआत में आज हमने देखा था कि दो बस पाँच दस मिनट के लिए अपर सर्किट लगा था और उसके बाद क्लोजिंग दिया, थोड़ा बहुत फ्लैट में या थोड़ा पॉजिटिव में। एनएचपीसी के अंदर जैसे कि कल भी आपको मैं कहा था कि इसमें एक ब्रेकआउट हो सकता है, तभी पॉसिबिलिटी है जब 95 का जो रेजिस्टेंस इसको ब्रेक करेगा। आज के डेट में शुरुआत में ब्रेकआउट तो मतलब यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि शायद हो जाएगा ब्रेकआउट, बट 95 जैसे यहाँ पे पहुंचा थोड़ा बहुत यहाँ पे सेलर्स एक्टिवेट हुआ, सेलिंग देखने को मिला, सेलिंग प्रेशर बना और शेयर थोड़ा सा नीचे आके क्लोजिंग दिया। उसके छोड़ के बात कर देखिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के अंदर तो ये ये उम्मीद था ऑब्वियसली, देखिए कोई शेयर हमेशा के लिए तो ऊपर जा नहीं सकता हमेशा के लिए, है ना। शेयर अच्छा खासा मूवमेंट दिया, अभी थोड़ा बहुत करेक्शन होगा, प्रॉफिट बुकिंग होगा और आई थिंक कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी भी है। ओके, तो दोस्तों I D F C first bank की बात करें, यहाँ पे भी एक अच्छा मूवमेंट बट 80 के ऊपर नहीं पहुँच पाया। जोमैटो में दोस्तों आज फिर से अपना ऑल टाइम हाई टच किया, बहुत शानदार बात है, अच्छी कंपनी है। जब भी मौका मिले मैं बार बार बोलता हूँ कि इस टाइप की शेयर को उठाना चाहिए। वीवीएल के अंदर भी एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। देखिए जो लोग मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए पेशेंस की क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ, तो आपके सामने एग्जाम्पल है। देखिए वीवीएल फिर से यहाँ पे कितना डेढ़ हज़ार का लेवल ब्रेक करके निकल गया है कि नहीं, वही बात है, थोड़ा पेशेंस रखे। बहुत महीनों बाद आज की डेट में दोस्तों एल्कल अमाइंस की शेयर में, बालाजी अमाइंस की शेयर में एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला।
तो दोस्तों आपको आगे कौन सी शेयर्स के बारे में जानना है, कौन सी टॉपिक के बारे में जानना है, प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।